आज काशी सुपू ये साउत में मिलता है ये साग ऐसा होता है तो इस साग का जो फल होता है उसका सबजी बनाएंगे ये चावल के लिए चापाती के लिए बहुत अच्छा होता है और हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है उसके लिए जो सामगरी चाहिए वो बीज एमे एक कप लिया है ओयल, नारियल, राई, जीरा, काली मिर्ची थोड़ा कुट के लिया है, उरत का दाल, छन्ने का दाल, थोड़ा इमली, नमक, गुड, लाल मिर्ची, हिंग, बुगरे का आटा लिया है, एक कप, कड़ी पत्ता, अभी इन सब चीजों को मिला के सबजी बनाएंगे, कड़ाई में ओयल डाल रही हूं, ओयल गरम होने के बाद सरसू, चन्ने का दाल, उरत का दाल, ये थोड़ा रोस कलर, पून लेंगे, खड़ी पत्ता, लाल मिर्ची, हिंग, जीरा काली मिर्ची, ये बीज को में डाल रही हूं, ये थोड़ा ऐसा पका लेंगे, एक दो मिनिट ऐसा पकाएंगे, इमली निचोड के लिया हैं, वो भी डाल रही हूं, इमली का पनी, गुड, नमक, हल्दी, नारियल, वो बुगरे का आटा पानी में मिला करके इसमें डालेंगे, नहीं तो गांट गांट बनता है, इसलिए उसको पानी में मिला के वो भी इसमें डाल रही हूं, यह पांच मिनिट के लिए पका लेंगे, ठाली बंद करके, देखिए, यह रड़ी हो गया है, अब इस सर्विंग बोल में निकाले हूं, काशी सुपू गुजू, रेड़ी, बेड़ी,